धर्म युद्ध यशपाल जी की ऐसी कहानी है जो आज के सफ़ेद पोशों के नकाब को नोच कर नंगा कर देती है। इसमें निम्न मध्यवर्गीय जनजीवन और उसके जटिल संघर्ष को बड़ी बेबाकी से प्रस्तुत किया गया है। एक कंपनी के क्लर्क के लाल के अंग्रेजी बोलने और व्यवहार में स्वयं को दूसरों से ऊंचा समझने की प्रवृत्ति रखने वाले लोगों पर करारा व्यंग्य है। के लाल अपने मित्रों द्वारा पार्टी देने, शराब पीने और मां के द्वारा मित्रों का अपमान करने पर आमरण अनशन कर धर्म युद्ध ठान लेते हैं, किंतु अंत में उन मित्रों को बुलाकर और उनसे क्षमा मांगकर एक और निमंत्रण स्वीकार कराकर धर्म युद्ध में विजयी होते हैं। आधुनिक सुविधाओं से संपन्न क्लर्क के लाल के जीवन स्थितिगत संभ्रांतता उनकी चोर बाजारी को साबित करता है और जिसकी ओर लेखक ने साफ संकेत किया है। आधुनिकता की आड़ में मानवीय मूल्यों और नैतिकताओं का हास इस कहानी का प्रतिपाद्य है। श्री कन्हैया लाल के परिवार में घटी धर्मयुद्ध की घटना कहने से पहले कुछ भूमिका की आवश्यकता है ताकि गलतफहमी का अवसर न रहे। कुरुक्षेत्र में जो धर्मयुद्ध हुआ था उसमें शास्त्रों का यानी गांधीवाद के दृष्टिकोण से पाशविक बल का ही प्रयोग किया गया था। कहा जाता है सतयुग से लेकर द्वापर तक धर्मयुद्ध का काल रहा है। वह युग आध्यात्मिकता और नैतिकता का युग था। सुनते हैं कि उस काल में लोग बहुत शांतिप्रिय और संतुष्ट थे, परंतु सभी लोग सदा सशस्त्र रहते थे। न्याय, अन्याय और उचित अनुचित का प्रश्न जब भी उठता था तो निर्णय शस्त्रों के प्रयोग और रक्तपात से ही होता था। झगड़ा चाहे भाइयों में रहा हो या देवदानवों में या पति पत्नी में, जैसे कि ऋषि जमदग्नि अपनी पत्नी से असंतुष्ट हो गए थे या ऋषियों के समाज में द्वंद्व हो जाता था, जैसा कि ब्रह्म ऋषि वशिष्ठ और राजश्री विश्वामित्र में हो गया था। इधर ज्यों-ज्यों मानव समाज में आध्यात्मिकता का ह्रास होता गया, लोग निशस्त्र रहने लगे। झगड़े तो होते ही रहते हैं, होते ही हैं, परंतु निशस्त्र होने के कारण लोग झगड़े के समाधान के लिए नैतिक शक्ति का प्रयोग करने लगे हैं। शस्त्रों के बिना नैतिक शक्ति से न्याय और धर्म के लिए लड़ने या संघर्ष करने की विधि का नाम कालांतर में सत्याग्रह पड़ गया। सत्याग्रह को ही हम वास्तव में धर्मयुद्ध कह सकते हैं, क्योंकि युद्ध का संघर्ष की इस विधि में मनुष्य पाशविक बल से नहीं बल्कि आत्म बलिदान से या धर्म बल से ही न्याय प्रतिष्ठा का यत्न करता है। श्री कन्हैया लाल के पारिवारिक क्षेत्र में विचारों का संघर्ष धर्मयुद्ध की विधि से ही हुआ था। श्री कन्हैया लाल का परिचय आवश्यक है।
यूँ तो कन्हैयालाल की स्थिति हमारे दफ्तर के सौ सवा रुपये माहवार पाने वाले दूसरे बाबुओं के समान ही थी, परंतु उनके व्यवहार में दूसरे सामान्य बाबुओं से भिन्नता थी। सौ सवा सौ रुपये का मामूली आर्थिक आधार होने पर भी उनके व्यवहार में एक बड़प्पन और उदारता थी, जैसी ऊंचे स्तर के बड़े बाबू लोगों में होती है। वे दस्तखत करते थे के लाल और हाथ मिलाते तो जरा कलाई को झटक कर होठों पर मुस्कुराहट आ जाती। How do you do, कहिए क्या हाल है, पूछ लेते। What can I do for you, आपके लिए मैं क्या कर सकता हूँ। दफ्तर के कुछ तुनक मिजाज लोग के लाल के what can I do for you, आपके लिए मैं क्या कर सकता हूँ के प्रश्न पर अपमान भी समझ बैठते और कुछ उनकी इस उदारता का मजाक उड़ाकर उन्हें बास मालिक पुकारने लगे थे। लेकिन के लाल के व्यवहार में दूसरों का अपमान करने की भावना नहीं थी। दूसरे को शूद्र बनाए बिना ही वे स्वयं बड़प्पन अनुभव करना चाहते थे। इसके लिए हमसे और हमारे पड़ोसी दीना बाबू से कभी किसी प्रतिदान की आशा न होने पर भी उन्होंने कितनी ही बार हमें काफ़ी हाउस में काफ़ी पिलाई और घर पर भी चाय और शरबत से सत्कार किया। लाल की इस सब उदारता का मूल्य हम इतना ही देते थे कि उन्हें अपने से अधिक बड़ा आदमी और अमीर स्वीकार करते रहते। दफ्तर के चपरासी लाल का आदर लगभग बड़े साहब के समान ही करते थे। लाल के आने पर उनकी साइकिल थाम लेते और छुट्टी के समय साइकिल को झाड़ पोंछकर आगे बढ़ा देते। कारण यह है कि लाल कभी पान या सिगरेट का पैकेट मंगाते तो कभी कभार रुपए में से शेष बचे दाम चपरासी को बख्शीश में दे देते। हम लोग दफ्तर में तीन चार बरस से काम कर रहे थे। पचहत्तर रुपये पर काम आरंभ करके सवा सौ तक पहुँचे थे। दफ्तर की साधारण सालाना तरक्की के अतिरिक्त कोई सुनहरा भविष्य हमारे सामने नहीं था। ऐसी आशा भी नहीं थी कि हमें कभी असिस्टेंट या मैनेजर बन जाना है, परंतु के लाल शीघ्र ही किसी ऐसी तरक्की की आशा में थे। तीन चार माह पूर्व ही वे किसी बड़े आदमी की सिफारिश से दफ्तर में आए थे। प्राय बड़े आदमियों से संपर्क की बातें इस भाव से करते कि अपने समान आदमियों की ही बात कर रहे हों। अक्सर कह देते, ग्राहम एंड ग्रिंडले के दफ्तर से उन्हें चार सौ का ऑफर है, अभी सोच रहे हैं। या मैकेंजी एंड विंसन उन्हें तीन सौ तनख्वाह और बिक्री पर तीन प्रतिशत और फर्स्ट क्लास का किराया देने के लिए तैयार हैं, लेकिन सोच रहे हैं।
हमारे दफ्तर में उन्हें लोहे की सलाखों और चद्दरों के आर्डर बुक करने का काम दिया गया था। इस ड्यूटी के कारण उन्हें दफ्तर के समय की पाबंदी कम रहती, घूमने फिरने का समय मिलता रहता और वे अपने आप को साधारण बाबुओं से भिन्न समझते थे। इस काम में कंपनी को कोई विशेष सफलता उनके आने से नहीं हुई, इसलिए शीघ्र ही कोई तरक्की पा जाने की लाल की आशा हमें बहुत सार्थक नहीं जान पड़ रही थी। परंतु लाल को अपने उज्जवल भविष्य पर अडिग विश्वास था। ऊंचे दर्जे के खर्च से बढ़ते हुए कर्जे की चिंता के कारण उनके माथे पर कभी तेवर नहीं देखे गए और न उनके चाय, शरबत और सिगरेट आफर प्रस्तुत करने में कोई कृपणता देखी गई। उन्हें ज्योतिषी द्वारा बताए अपनी हस्तरेखा के फल पर दृढ़ विश्वास था। जैसे जंगल में आग लग जाने पर बीहड़ झाड़ झंखाड़ में छिपे जानवरों को मैदानों की ओर भागना पड़ता है तो टुच्चे टुच्चे शिकारियों की भी बनाती है, वैसे ही पिछले युद्ध के समय छोटे छोटे व्यापारियों की भी बनाई थी। महान राष्ट्रों को परस्पर संहार के लिए सभी पदार्थों की अपरिमित आवश्यकता हो गई थी। सर्वसाधारण जनता तो अभाव से मर रही थी, परंतु व्यापारी समाज की बनाई। युद्ध के समय हमारी मिल को ग्राहक और एजेंट ढूंढने नहीं पड़ रहे थे, बल्कि ग्राहक और एजेंटों से पीछा छुड़ाना पड़ रहा था। लाल का काम सहल हो गया था। उनका काम था मिल के लोहे का कोटा बांटना और मिल के लिए लाभ की प्रतिशत दर बढ़ाना। के लाल के वेतन में कोई अंतर नहीं आया था, परंतु अब वे साइकिल पर पांव चलाते दफ्तर आने के बजाय टांगे या रिक्शा पर आते दिखाई देते। टांगे वाले की ओर रुपया फेंककर बाकी रेजगारी के लिए नहीं, बल्कि उसके सलाम का जवाब देने के लिए ही उसकी ओर देखते थे। कई बार उनके मुख से सेकंड हैंड सेवरले या वॉक्सहाल गाड़ी का ट्रायल लेने जाने की बात भी सुनाई दी। अब वे चार चार पाँच पाँच आदमियों को कॉफ़ी हाउस ले जाने लगे थे और उन्मुक्त उदारता से पूछते, What would you like to have? आप क्या पसंद कीजिएगा? अपने घर पर भी अब से अधिक लोगों को निमंत्रण देने लगे। अब उनके घर जाने पर हर बार कोई कोई नई चीज़ दिखाई दे जाती। कमरे का आकार बढ़ नहीं सकता था, इसलिए वह फर्नीचर और सामान से अटा जा रहा था। जगह न रहने पर पुरानी कुर्सियां सोफाओं के पीछे रख दी गई थी और टी टेबलें, कार्नर टेबलें और पैग टेबलें मेज़ों और सोफाओं के नीचे खिसका दी गई थी। मेहमानों के सत्कार में भी अब केवल चायदानी या शरबत का जग ही सामने नहीं आता था। के लाल तराशे हुए बिल्लौर का डिकेंटर उपेक्षा से उठाकर आग्रह करते, Have a dash of whisky, एक दौर विस्की का हो जाए। धन्यवाद सहित नकारात्मक उत्तर न देने पर भी वे अपनी उदारता को समेट लेने के लिए तैयार न होते, आग्रह करते, तो रम लो, अच्छा गिमलेट।
युद्ध के दिनों में कुछ समय वैकाइयों ओ ए सी ए आई की भी बाहर आई थी। सर्वसाधारण लोग बाजार में जवान, चुस्त, बेझिझक छोकरियों के दलों को देखकर हैरान थे, जैसे नील गायों का कोई दल नगर की सीमा फांद आया हो। सामर्थ्य रखने वाले लोग प्राय इसकी संगति का प्रदर्शन कर गौरव अनुभव करते थे। ऐसी तीन चार हंसमुखिया के लाल साहब की महफिल में शोभा बढ़ाती थी। के लाल के माता पिता अपेक्षाकृत रूढ़िवादी हैं। आचार व्यवहार के संबंध में उनकी धारणाएं धर्म, पाप और पुण्य के विचारों में बंधी हैं। अपने एकमात्र पुत्र की सांसारिक समृद्धि से उन्हें संतोष और गौरव अनुभव होता है, परंतु उसकी आचार संबंधी उच्छृंखलता परंतु उसकी आचार संबंधी उच्छृंखलता से अपना धर्म और परलोक बिगड़ जाने की भी उपेक्षा न कर सकते थे। एक दिन माता पिता और पुत्र की आचार संबंधी धारणाओं पर परस्पर विरोध के कारण धर्म युद्ध ठन गया। के लाल ने अपने अंतरंग मित्र मिस्टर माथुर और वैकाई में काम करने वाली उनकी पत्नी तथा उनकी साली को डिनर और कॉकटेल, भोजन और मदिरा के लिए निमंत्रित किया था। प्रकार की पार्टियां होती थी तो इस सावधानी से कि ऊपर की मंजिल में रसोई चौके के काम में व्यस्त उनकी माँ और संग्रहणी के रोग से जर्जर खाट पर पड़े उनके पिता को पार्टी की बातचीत और खान पान के ढंग का आभास न हो पाता था। पार्टी के कमरे से रसोई तक संबंध नौकर या श्रीमती लाल द्वारा ही रहता था। श्रीमती लाल सास ससुर की धार्मिक निष्ठा की अपेक्षा अपने पति के संतोष को ही अपना धर्म मानती थी। सास के रूखे अनुशासन की अपेक्षा पति की उच्च श्रृंखलता उनके लिए असह्य थी। उस संध्या ऊपर और नीचे की मंजिलों पर प्रबंध अलग अलग रखने के लिए श्रीमती लाल ने पति से पूछा, विद्या और आनंद का क्या होगा? के लाल की बहन विद्या अपने पति आनंद सहित आगरे से आकर एक सप्ताह के लिए भाई के यहाँ ठहरी हुई थी। बहन और बहनोई को मेहमानों से मिलने से रोक रखना संभव न था। इसमें आशंका भी थी क्योंकि विद्या को उस कम उम्र में भी धार्मिकता का गर्व अपनी माँ से कुछ कम न था। लाल ने दांत से नाखून कूटते हुए सलाह दी, तुम विद्या को समझा दो। ये मेरे बस का नहीं। श्रीमती लाल ने दोनों हाथ उठाकर दुहाई दी, तुम ही आनंद को समझा दो, वही विद्या को संभाल सकता है। लाल ने आनंद को एक ओर ले जाकर उसके हाथ अपने हाथ में थाम विश्वास और भरोसे के स्वर में समझाया, आज मेहमान आ रहे हैं, मेहमानों के लिए तो करना ही पड़ता है, तुम तो साथ ही होगे। अगर विद्या को ऐतराज हो तो कुछ समय के लिए टाल देना या उसे समझा दो, तुम जैसा समझो। विद्या को पहले से समझा देना ठीक होगा, उसे शायद ये बात विचित्र जान पड़े। माताजी के विचार और व्यवहार तुम जानते हो, विद्या जाकर माताजी से कुछ न कह दे। लाल ने मुस्कुराकर अपना पूर्ण विश्वास और भरोसा प्रकट करने के लिए बहनोई के हाथ जरा और जोर से दबा दिए।
आनंद ने विद्या को एक और बुलाकर समझाया, आजकल के ज़माने में ये सब होता ही है। भैया की मजबूरी है, तुम जानती हो। मैं तो कभी पीता नहीं, हमारी वजह से इन लोगों के मेहमानों को क्यों परेशानी हो। तुम इतना ध्यान रखना कि माताजी को नीचे न आना पड़े। विद्या ने सुना और मानसिक आघात से चुप रह गई। मिस्टर माथुर, मिसेस माथुर वह अपनी साली के साथ जरा विलंब से पहुँचे थे। पार्टी शुरू हो गई थी। अगला पैग चल रहा था। हंसी मजाक की दबी दबी आवाज़ें ऊपर की मंजिल में पहुंच रही थी। आनंद कुछ देर नीचे बैठता और फिर ऊपर जाकर देख आता कि सब ठीक है। विद्या ने पूछा, नीचे क्या हो रहा है? भरोसे में आनंद ने जो हो रहा था बता दिया और फिर नीचे आ हंसी मजाक का रस लेने लगा। माँ जी जानती थी कि हंसी मजाक और गपबाजी में लगे मेहमान लोग आधी रात से पहले खाना नहीं खाएंगे, इसलिए उन्होंने बहू को पुकार कर चेतावनी दे दी, यहाँ रात भर चूल्हे के पास बैठना मेरे बस का नहीं, मेहमान जब खाएं तुम खिला देना। रसोई से निकलने से पहले माँ जी ने बेटी को पुकारा, तुम तो खा लो या आनंद की राह देखती रहोगी। आप लोग खाइए, मुझे खाना नहीं खाना है। विद्या का अनुस्वार ध्वनि उत्तर सुनाई दिया। बेटी के स्वर में रुलाई का आभास पाकर माँ जी ने आशंका से पुकारा, सुन तो, यहाँ तो आ, क्या बात है? दो तीन बार पुकारी जाने पर विद्या मुंह लटकाए माँ जी के सामने पहुंची और समीप बैठ घुटनों में सिर छिपा रो पड़ी। माँ जी ने बार बार विहल स्वर से बेटी के रोने का कारण पूछा। विद्या फूट फूट कर रोई और तब बताया, हाय मैं कहाँ आ मरी, मुझे मालूम होता कि अब यह होता है तो मैं इन्हें लेकर क्यों आती। माँ जी ने बेटी के सिर पर हाथ रखकर कसम देकर पूछा, बोलती क्यों नहीं, क्या बात है, बोल न। विद्या ने विह्वलता से रो रो कर बताया, बताऊं क्या, मुझ पर ही बीतेगी। उन्हें नीचे बैठाकर शराब पिला रहे हैं, जाने कौन दो रांडे आई हुई हैं। भैया बड़े आदमी हैं, चाहे जो करें, मैं तो कहीं की न रहूँगी। इन्हें ऐसी लत लग गई तो मुझ पर क्या बीतेगी। माँ जी के मस्तिष्क में अपने परिवार के सर्वनाश की आशंका और भयंकर पाप के प्रति क्रोध की चिंगारियाँ और आतिशबाजी सी छूट गई। जिस अवस्था में बैठी थी, पक्के उलझे खुले बाल, पुरुष की दृष्टि के प्रति निशंक शिथिल खुले शरीर पर बेपरवाही से डाला हुआ धोती का आंचल, जैसे ही जीना उतरते समय बेपरवाही से डाला गया धोती को आंचल लिए उत्तेजना में घुटनों से भी ऊपर उठाए हुए नीचे की मंजिल में आ पहुंची। धक्का देकर उन्होंने बैठक के किवाड़ खोल दिए। बिजली के प्रकाश में उन्होंने जो कुछ देखा उससे वे क्रोध में बदहवास हो गई। जैसे अपनी संतान को शेर के मुंह में जाते देख गया क्रोध और दुस्साहस में अपने सामर्थ्य के औचित्य की चिंता न कर शेर के मुंह में अपने निर्बल सींग अड़ा दे।
बैठक की महफिल अपने हंसी मजाक के ठहाकों में माँ जी के जीना उतरने की आहट न पा सकी थी। के लाल रंग में आकर माथुर की साली को पैग खत्म करने में सहायता देने के लिए उसका गिलास उठाकर उसके मुंह से लगाए थे। मिसेज माथुर लाल को संतुष्ट करने के लिए मुस्कुराती हुई अपने गिलास में बोतल से नया पैग डाल रही थी। भयंकर चित्कार का शब्द सुनकर सबकी दृष्टि दरवाजे की ओर गई और देखा माँ जी केश बिखेरे अर्धनग्न शरीर सामने खड़ी थी। उनकी आंखें दिन के प्रकाश में जलते बिजली की टार्च के बल्बों की तरह निस्तेज होकर भी चमक रही थी। माँ जी अपनी ढीली धोती के खिसक जाने की भी परवाह न कर हाथ आगे बढ़ाकर चिल्ला उठी, सत्यानाश हो तुम रांडों का, तुम्हारा कोई न रहे, दूसरों का घर उजाड़ रही हो, अपने को लेकर मरो। घरवाले और मेहमान स्तब्ध थे। लाल ने माथुर की साली के होठों से लगाया गया हुआ गिलास और मिसेज माथुर ने अपने हाथ में थमी हुई बोतल तुरंत मेज पर रख दी। मेहमानों के होंठ और नेत्र विस्मय से फैल गए। के लाल स्थिति संभालने के लिए अपने स्थान से तुरंत माँ जी के समीप पहुंचे और उनके कंधों पर हाथ रखकर दबे स्वर में धमकाकर बोले, ये आप क्या तमाशा कर रही हैं? आपको घर की इज्जत का कुछ ख्याल नहीं? मेहमानों से आप क्यों उलझ रही हैं? आपको जो कुछ कहना है, गाली देना, जूते मारना, हमें ऊपर बुलाकर कीजिए। परंतु माँ जी उस सर्वनाश के सम्मुख क्या औचित्य सोचती। उन्होंने बेटे की भर्त्सना अनसुनी कर दोनों उपस्थित श्रीमतियों की ओर हाथ फैलाकर चित्कार किया, हाय हाय रंडियो, तुम मर जाओ। हाय हाय रंडियो, तुम्हारा वंश उजड़ जाए। हाय हाय रंडियो, तुम्हारे सिर में आग लगे। निकालो यहाँ से, नहीं झाड़ू मारकर। के लाल माँ जी के मुंह पर हाथ रखकर और आनंद उन्हें बाहों में थामकर आंगन में ले जाने और चुप करने का यत्न कर रहे थे, परंतु उनका स्वर तीखा होता जा रहा था। निकलो अभी, तुम्हारा झोंटा पकड़कर। माथुर, मिसेज माथुर और उसकी साली सिर झुकाए उठ गए। सक पकाए हुए दूसरे कमरे के रास्ते आंगन में आ जीने से गली में उतरने लगे। विकट स्थिति के कारण लाल के प्राण कंठ में आ गए थे। वे माँ जी को छोड़ तुरंत मेहमानों के सामने जाकर राह रोक कातर स्वर में बोले, आप लोग ठहरिए, एक मिनट ठहरिए, मुझे बहुत खेद है, मैं क्या कर सकता हूँ, आप लोग एक मिनट ठहरें, अभी सब ठीक हो जाएगा। लाल गिड़गिड़ाते रहे, परंतु मेहमान विवशता से झुकी आंखों से क्षमा मांगते हुए सीढ़ी उतर गए।
मेहमानों के चले जाने पर भी माँ जी ऊंचे स्वर में अपने पुत्र और परिवार का सर्वनाश करने वालों को अभिशाप दिए जा रही थी। विद्या भी नीचे उतर आई और एक कोने में खड़ी हो रोने लगी। उसे देखकर आनंद ने धमकाया, ये सब तुम्हारी शरारत है, अब ऊपर से दुखिया बन रही हो। विद्या ने धमकी से चुप न होकर कड़े स्वर में उत्तर दिया, तुम शराब पियो, व्यभिचार करो, झूठ बोलो और उल्टे मुझे गाली देते हो। मेहमानों के चले जाने पर लाल ने चिल्लाती हुई माँ जी के सामने अपनी बाहाँ उठाकर माँ जी के स्वर से भी ऊंचे स्वर में घोषणा की, माँ जी आपने मेरे घर में मेरे मेहमानों को बेइज्जत किया है। मेहमानों के इस अपमान का प्रायश्चित मैं अपनी जान देकर करूँगा। यह घोषणा कर लाल दीवार के समीप फर्श पर बैठ गए और अपना सिर जोर जोर से पक्की ईंटों से टकराने लगे। श्रीमती लाल पति को अपना सिर फोड़ते देखकर चीख कर दौड़ी। पति के सिर को चोट से बचाने के लिए दीवार के सामने हो गई। लाल ने प्राण विसर्जन का संकल्प कर लिया। वे नहीं माने। वे दीवार की ओर बाधा पाकर अपना सिर फर्श पर मारने लगे। श्रीमती लाल और जोर से चिल्लाने लगी, हाय मार डाला, हाय मैं मर गई। विद्या जोर से भैया भैया चिल्लाती हुई लाल से लिपट गई। आनंद ने भी लाल को थामने का प्रयत्न किया। कोहराम की गूंज ऊपर पहुंची। पिताजी अपनी खाट से उठकर छज्जा पकड़कर चिल्ला चिल्लाकर पूछने लगे, क्या है, क्या हुआ? पिताजी अपने प्रश्न का उत्तर न पाकर क्रोध में गाली देने लगे, हरामजादे सुनते नहीं। माँ जी का हृदय बेकाबू हो उठा। वे तभी दौड़कर पुत्र के सिर को अपनी गोद में ले लेने का यत्न करने लगी। लाल अब तक काफ़ी चोट खा चुके थे। वे बेहोश होकर लेट गए। पति को चोट से बेहोश हो गया देखकर श्रीमती लाल ने बहुत ही दारुण चीख मारी और अपना सिर पीटती हुई सास को गालियों से अभिशाप देने लगी। आंगन में विभत्स विलाप का कोलाहल मच गया। विद्या भैया के लिए और माँ जी पुत्र के लिए अपनी छाती पीट पीट कर चीखने लगी। आनंद ने रोती पीटती स्त्रियों को पीछे हटाकर चुप रहने के लिए धमकाया। लाल के मुख पर पानी के छींटे देकर उन्हें सुध में लाने का यत्न करने लगा। पिताजी दीवारों का सहारा लेते हुए जीने से उतर आए। मूर्छित पुत्र के समीप फर्श पर बैठ गए। दोनों हाथों से सिर को थाम लिया। सांस लेकर पुत्र हंता माँ को डायन, चुड़ैल और राक्षसी संबोधन करके गालियां देने लगे। उन्होंने घोषणा की, मेरे बेटे को कुछ हो गया तो पहले मेरी लाश उतरेगी। उन्होंने अपने लिए शमशान यात्रा का प्रबंध करने की आज्ञा दे दी।
पिताजी की दृष्टि आंगन की दीवार के साथ टिकी हुई कपड़ा धोने की मोंगरी पर पड़ गई। उन्होंने मोंगरी उठा आत्महत्या के लिए अपने सिर पर मार ली। जमाई और बेटी ने दौड़कर वह मोंगरी उनसे छीन ली। पिताजी दम उखड़ जाने से विह्वल होकर पुत्र के समीप फर्श पर लेट गए और बोले, अब मुझे भी यहाँ से ही शमशान ले जाना। विद्या मृत्यु के समय लय से रोने के कातर स्वर में चीखने लगी, हाय मैं मर जाऊं, मैंने तो तुम्हारा धर्म रखने के लिए ही सच कह दिया। हाय परमात्मा, तू मुझे उठा ले, मेरे भाई का बाल न बांका हो। माँ जी अपना सिर पुत्र के चरणों में रखकर बोली, तुम मेरे ईश्वर हो, तुम मेरे देवता हो, मेरे अपराध क्षमा करो, उठकर मेरे अपराध का दंड दो। के लाल के यहाँ कोलाहल मचता रहा, इसलिए पड़ोसियों ने कुछ देर परवाह नहीं की, परंतु जब उस कोलाहल की दारुणता की ओर ध्यान गया तो दीना बाबू को पहुँचना ही पड़ा। दो एक दूसरे पड़ोसी भी पहुँच गए। किसी ने सुझाया, डॉक्टर को नहीं बुलाया? दीना बाबू डॉक्टर को बुलाने गए। के लाल के यहाँ से बुलावा होने के कारण आधी रात में भी पड़ोस के डॉक्टर नाथ दौड़े हुए आए। डॉक्टर भी लाल की उदारता के आभारी थे। डॉक्टर ने आकर लाल की नाड़ी की परीक्षा की, हृदय को टटोला, पलकें पलटकर टार्च से पुतलियों को देखा और बोले, चिंता की कोई बात नहीं। आनंद ने लाल की बेहोशी का कारण फिसल कर गिर पड़ना और सिर फर्श से टकरा जाना बताया। डॉक्टर ने फिर आश्वासन दिया, चिंता की कोई बात नहीं, चोट के कारण बेहोशी आ गई जान पड़ती है। पानी मंगाकर उन्होंने लाल के मुख पर छींटे दिए। उन्हें होश में न आते देखकर डॉक्टर ने उनकी नाक और मुंह दबा दिए। लाल कुछ क्षण निश्चल रहे, फिर उसका शरीर तिलमिलाया और छटपटाकर उठ बैठे। डॉक्टर के आ जाने पर विलाप का स्वर बंद हो गया था। लाल ने उठकर मूर्छा से जागने वाले व्यक्ति की तरह प्रश्न पूछे, क्या हुआ, मैं कहाँ हूँ? डॉक्टर और दूसरे लोगों के चले जाने पर लाल फिर फर्श पर लेट गए और बोले, मेरे घर में अतिथि का अपमान हुआ है, मैं यहाँ ही प्राण त्याग कर प्रायश्चित करूँगा, उठूंगा नहीं। इस पर पिताजी ने पुत्रहंता माँ को फिर गालियाँ देना आरंभ कर दिया। माँ जी ने पुत्र के चरणों में सिर रखकर बार बार दुहाई दी और अपने देवता स्वरूप परमेश्वर के अवतार बेटे की इच्छा के विरुद्ध जबान न हिलाने की प्रतिज्ञा की। सब लोग लाल से उठकर भीतर चलने के लिए अनुरोध कर रहे थे, परंतु लाल प्राण रहते उस स्थान से उठने के लिए तैयार न थे। पूरे परिवार के बहुत विह्वल और कातर हो जाने पर लाल ने दीर्घ निश्वास लिया और अपनी शर्त रखी, जिन अतिथियों को अपमान करके घर से निकाला गया है उन्हें आदरपूर्वक अभी वापस बुलाया जाए। उनसे अपने अपराध की क्षमा मांग लेने के बाद ही वे फर्श से हिलेंगे। रात को डेढ़ बज चुका था, परंतु घर भर में आनंद ने अनुरोध किया कि वह इस समय जाकर माथुर, उनकी पत्नी और साली को सवारी पर लिवा लाएं।
मिस्टर माथुर, मिसेज माथुर और उनकी साली के सामने विकट परिस्थिति थी। जिस घर से गाली देकर और झोंटा पकड़ पकड़ कर झाड़ू मारने की धमकी देकर निकाला गया हो, रात बीतने से पहले ही उस घर में जाना उनके लिए कैसे सही हो सकता था। परंतु आनंद ने गिड़गिड़ाकर उनके सामने स्थिति रखी। इस समय भैया, भाभी और पिताजी के प्राणों की रक्षा आपके ही हाथ में है। आप लोग इस समय नहीं चलेंगे तो सुबह तब जाने आपको क्या समाचार मिले। इस समय आपके हाँ या ना पर ही सब कुछ निर्भर है। माथुर पत्नी और साली सहित तुरंत लाल के यहाँ जाने के लिए विवश हो गए। लाल आंगन में आकाश के नीचे आत्मियों से घिरे कुरुक्षेत्र के मैदान में सरसैया पर लेटे भीष्म पितामह की तरह पड़े थे। श्रीमती लाल, विद्या, माजी और पिताजी उन्हें घेरे बैठे थे। मेहमानों के लौट आए बिना लाल उठने के लिए तैयार न थे। उन्हें सर्दी खा जाने से बचाने के लिए कुछ कंबल उन पर लाकर डालने की चेष्टा की गई। चेष्टा कई बार की गई, परंतु उन्होंने कंबल को परे फेंक दिया। मेहमानों से क्षमा पाए बिना रक्षा का कोई प्रयत्न करने के लिए वे तैयार न थे। अतिथि लौटकर आए और संबंधियों के साथ ही लाल को घेर कर बैठ गए। लाल की इच्छा फर्श से उठने की नहीं थी। वे चाहते थे केवल एक बात, अतिथि सच्चे हृदय से उनका अपराध क्षमा कर दें और वे शांत चित्त से वहीं लेटे लेटे अतिथि अपमान के अपराध के प्रायश्चित में अपने प्राण विसर्जन कर दें। माथुर, उनकी पत्नी, साली ने लाल को बार बार अपने सिर की कस्में देकर और उनकी बाहें खींच खींच कर उठने का अनुरोध किया। बीती घटना के लिए मन में कतई मैल न होने का विश्वास दिलाया। उन लोगों ने आगामी संध्या ही लाल के यहाँ डिनर और काकटेल का निमंत्रण स्वीकार कर लिया तो लाल ने एक बाह मिसेज माथुर के कंधे पर रखी और दूसरी बाह माथुर की साली के कंधे पर। श्रीमती लाल ने पति की पीठ को सहारा दिया। इस प्रकार लाल फर्श से उठे और आमरण सत्याग्रह को छोड़ धर्म युद्ध में घायल परंतु विजयी महारथी की भांति लड़खड़ाते हुए डिनर की टेबल पर जा बैठे।